नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है। आज का हमारा महत्वपूर्ण टॉपिक मॉडल सिक्स है। इसमें आपके लिए कुछ निर्देश होंगे जिनको आप पढ़ सकते हैं और इससे पहले आपके पांच मॉडल पेपर हल करवाए जा चुके हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वो पांच मॉडल पेपर आप आराम से पढ़ सकें। और ये जो पीडीएफ है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। अब अपन सीधे चलते हैं कि किस प्रकार के हमारे प्रश्न हमें परीक्षा में देखने को मिलेंगे, उन प्रश्नों की ओर चलते हैं। खंड ए होगा आपके लिए सबसे पहले और वहाँ आपके लिए वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे एक से छः तक। नीचे दिए गए प्रश्नों में से सही विकल्प का चयन करना है। ब्रिटिश सत्ता का प्रतीक क्या था? ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। तो ब्रिटेनिया ब्रिटिश सत्ता का प्रतीक था। प्रश्न ऐसे भी आ सकता है कि ब्रिटेनिया क्या था, तो ब्रिटिश सत्ता का प्रतीक था वो था ब्रिटेनिया। अब मुझे उम्मीद है आपको मेरे साथ साथ याद हो जाएगा। आप बस ध्यान से सुन लें थोड़ा, बिल्कुल आपको याद होगा। बहुत सरल और सहज भाषा में मैं आपको सरल तरीके से समझाने का प्रयास करूंगी। किस राजपूत राज्य के विरोध के कारण सिरोही से अंग्रेजी अंग्रेजों की तत्काल संधि नहीं हो सकी? अंग्रेज सरकार सिरोही राज्य से, किस राज्य से? सिरोही से तत्काल संधि नहीं कर सकी। तो क्या कारण था? कौन सा राज्य राजपूत राज्य था वो विरोध कर रहा था? मारवाड़ राज्य। वर्ष उन्नीस सौ उनसठ के प्रारंभ में विश्व की जनसंख्या थी वो कितनी थी? तीन अरब। महाराणा प्रताप हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो महाराणा प्रताप हवाई अड्डे के लिए चार ऑप्शन आपके सामने होंगे। अपन सीधे ऑप्शन की ओर चलते हैं। महाराणा प्रताप मेवाड़ के शासक थे और उन्हीं के नाम पर मेवाड़ क्षेत्र कौन सा है? आपको ध्यान होगा कि मेवाड़ क्षेत्र है उदयपुर के आसपास वाला क्षेत्र। तो ये स्वाभाविक सी बात है कि उदयपुर में है। तो उदयपुर के डबोक में डबोक हवाई अड्डा बना हुआ है और जिसका नाम रखा हुआ है महाराणा प्रताप हवाई अड्डा। मुझे उम्मीद है ये आपको याद हो गया, महाराणा प्रताप हवाई अड्डा उदयपुर के डबोक में। सांगानेर हवाई अड्डा अगर पूछा जाए तो वो जयपुर में। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किस कानून में ये निश्चित किया गया है कि किसी का भी मेहनताना एक निर्धारित न्यूनतम राशि से कम नहीं होगा? मेहनताना मतलब मेहनत करने के बदले जो वेतन मिलता है वो मेहनताना कहलाता है। तो वो किस में है? तो वो लिखा हुआ है न्यूनतम मेहनताना कानून में। सन 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की महिला साक्षरता दर है वो कितनी है? तो महिला साक्षरता है राजस्थान में वह है बावन पॉइंट बारह प्रतिशत या बावन पॉइंट एक दो प्रतिशत भी इसको बोल सकते हैं। तो लगभग पचास परसेंट आप ये ध्यान रख लें।
खंड आपके सामने दूसरा होगा, वो ब खंड होगा और इसमें अति लघुत्तरात्मक प्रश्न होंगे। तो इस प्रश्न में सबसे पहले पूछा है कि निम्न को सुमेलित कीजिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन, बस्तर विद्रोह, हेनरी थॉमस कोलब्रुक और हरिदास ठाकुर। इसमें सबसे पहले अपन को मिलाना है सविनय अवज्ञा आंदोलन, जो कि 1930 में हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन का दूसरा नाम दांडी यात्रा। ये साबरमती से दांडी जो कि अरब सागर के तट पे है, वहाँ तक गांधी जी ने तय की थी, इसलिए इसको दांडी यात्रा भी कहते हैं। इसको नमक यात्रा भी कहते हैं, क्योंकि ये नमक कानून अंग्रेजी सरकार ने नमक पे टैक्स लगा दिया था, नमक पे एक प्रकार का चार्ज लगा दिया था, उसके विरोध में गांधी जी ने आंदोलन किया था, इसलिए इसको नमक आंदोलन भी बोलते हैं, नमक यात्रा, नमक विद्रोह भी बोलते हैं बोलते हैं, सविनय अवज्ञा भी आंदोलन बोलते हैं। तो ये कब हुआ था? 1930 में। बस्तर विद्रोह को मिलाना है तो बस्तर विद्रोह को हम मिलाएंगे मध्य भारत से। तो ये बस्तर मध्य भारत में स्थित एक जगह है जहाँ विद्रोह हुआ था जनजातियों का, उसे कहते हैं बस्तर विद्रोह। मध्य भारत यानी भारत के बीच में, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के आसपास का क्षेत्र था। हेनरी थॉमस कोलब्रुक ये कौन थे? तो हेनरी थॉमस कोल कलकत्ता में एक भाषाविद थे। हरिदास ठाकुर मतुआ पंथ को चलाने वाले प्रमुख। संघवाद के अंतर्गत रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इस प्रकार के प्रश्न आपके सामने होंगे कि संघवाद के अंतर्गत राज्य केवल केंद्रीय सरकार के प्रतिनिधि नहीं होते, उन्हें संविधान से ही अपनी ताकत और अधिकार मिलते हैं। बिल्कुल सही। संघवाद किसे कहते हैं? तो संघवाद शासन व्यवस्था का एक प्रकार है जिसमें शक्तियां दो भागों में बटी हुई होती हैं, एक केंद्र स्तर और एक राज्य स्तर पे। केंद्र स्तर और राज्य स्तर, और ये जो शक्तियां बटी होती हैं ये संविधान में ही बांट दी जाती हैं। संविधान में ही तय कर दिया जाता है कि केंद्र सरकार की शक्तियां कौन सी होंगी, राज्य सरकार की शक्तियां कौन सी होंगी। तो ये संविधान में तय होने के कारण इस संघवाद की एक प्रमुख विशेषता है कि यहाँ लिखित संविधान भी होता है। तो ये आप समझ गए होंगे, संविधान संघीय शासन व्यवस्था में शक्तियां बटी हुई होती हैं। ग्राम सभा के सदस्य उस राजस्व गांव में रहने वाले मतदाता होते हैं। शिक्षा और स्वास्थ्य लोगों को बहुमूल्य संसाधन बनाने में मदद करते हैं। बिल्कुल, जहाँ का शिक्षा और स्वास्थ्य का जो स्तर है वो अच्छा होगा तो वहाँ का मानव विकास या मानवीय संसाधन है वो बहुमूल्य होगा। औपनिवेशिक शासन से पहले आदिवासी समुदाय शिकार करते थे। आदिवासी समुदाय यानी जो जंगलों में रहने वाले समुदाय थे वो शिकार करते और जंगलों में मिला हुआ जो कच्चा उत्पाद होता था उसे चीज़ें बनाकर वो अपनी आजीविका चलाते थे। आजीविका यानी जीवन संचालन करने का तरीका।
उत्प्रवासी वे लोग होते हैं जो देश को छोड़ते हैं। देश छोड़कर जाने वालों को उत्प्रवासी कहते हैं और देश में आकर रहने वाले लोगों को आप्रवासी कहा जाता है। जो लोग दूसरे देश से आते हैं उन्हें आप्रवासी और जो छोड़कर जाते हैं उन्हें कहते हैं उत्प्रवासी। खंड अपने सामने स होगा और खंड स में लघुत्तरात्मक प्रश्न होंगे। निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपको इस प्रकार से खाली जगह मिलेगी और उसी में आपको उत्तर लिखना है। सन सत्रह सौ इकसठ में कौन सा युद्ध हुआ था और किसकी हार हुई थी? तो सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था। किसका? पानीपत का तीसरा युद्ध। और इस युद्ध में मराठों की हार हुई थी। दिक्कू किसे कहा जाता है? तो जनजातियों द्वारा बाहरी लोगों को दिक्कू कहा जाता था और जनजाति इन लोगों का विरोध करते थे, बाहरी लोगों का विरोध करते थे। यानी किस जनजाति वाले लोग किसका विरोध करते थे? दिक्कुओं का। दिक्कू जो लोग होते थे, बाहरी लोग होते थे, उनका विरोध करते थे। प्राच्यवादी अंग्रेजी अधिकारियों के अनुसार देशी जनता का दिल किस प्रकार जीता जा सकता था? प्राच्यवादी। शिक्षा के क्षेत्र में भारतीय ज्ञान को प्रोत्साहन दिया जाए, हिंदू और मुसलमान को वही पढ़ाया जाए जिसे वे पहले से भी पहले से ही परिचित हों और उनका आदर और सम्मान भी करते हों, और उन्हें अनजाने विषय, विश्व नहीं है, अनजाने विषय की शिक्षा नहीं दी जाए। जिस विषय को वो जानते हैं, पहचानते हैं, जिसका वो आदर करते हैं, वही विषय पढ़ाया जाए। अनजान उनके लिए जो विषय है उनकी शिक्षा उन्हें नहीं दी जाए। इस प्रकार की उनकी सोच थी। जामदानी बुनाई के तत्कालीन दो केंद्र कौन से थे? जामदानी बुनाई के लिए दो प्रमुख केंद्र थे उस समय, बंगाल में ढाका और संयुक्त प्रांत में था लखनऊ। अंतिम मुगल बादशाह ने अपनी आखिरी साल कहाँ बिताई? तो अंतिम मुगल बादशाह कौन थे? बहादुर शाह जफर। और इन्होंने अपने अंतिम समय था, अंतिम दिन थे, वो रंगून की जेल में बिताए थे और वहीं पे अठारह सौ बासठ में इनकी मृत्यु हो जाती है। रंगून जो कि म्यांमार की राजधानी है, रंगून। स्थायी बंदोबस्त की दो विशेषताओं का वर्णन कीजिए। स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था अंग्रेजी शासन के समय और इसकी प्रमुख विशेषता बतानी है। तो स्थायी बंदोबस्त में राजाओं और तालुकदारों को जमींदार मान लिया गया था। जमींदारों द्वारा चुकाई जाने वाली राशि थी वो स्थायी कर दी गई। अब उनमें कोई प्रकार की किसी प्रकार का चेंज नहीं हो सकता था, उसमें भविष्य में किसी प्रकार की बढ़ोतरी नहीं की जा सकती थी। तो इसे कहा स्थायी बंदोबस्त और यह स्थायी बंदोबस्त की प्रमुख विशेषताएं। परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत कौन से हैं, होते हैं और इनमें कोई तीन अंतर बताने।
तो परंपरागत और गैर परंपरागत स्रोतों में हम अंतर इस प्रकार से कर सकते हैं। ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों का उपयोग लंबे समय से होता जा रहा है, तो इनके ख़त्म होने के की जो संभावना है वो बहुत ज़्यादा है कि बहुत जल्दी ख़त्म हो सकते हैं अगर इनका विवेकपूर्ण तरीके विवेकपूर्ण तरीके से यानी योजनाबद्ध प्लानिंग तरीके से अगर इनका उपयोग नहीं किया गया तो ये बहुत जल्दी ख़त्म हो सकते हैं। यानी ये समाप्य संसाधन होते हैं, ये पर्यावरण को भी प्रदूषित करते हैं, जैसे पेट्रोल है, डीजल है, ये पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं और ये परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं। ये नवीकरणीय संसाधन नहीं होते, यानी ये एक बार ख़त्म हो जाएं तो इन्हें दोबारा बनाया जाना संभव नहीं होता। ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत हैं तो इनका उपयोग कुछ समय पहले ही शुरू हुआ है और ये पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करते और ये ऊर्जा के नवीकरणीय संसाधन होते हैं। और इसमें होते हैं जैसे सौर ऊर्जा जो सूर्य से मिलती रहती है, पवन ऊर्जा जो कि हवा से मिलती रहती है, पवन चक्कियाँ लगाकर पवन ऊर्जा को प्राप्त कर सकते हैं। तो ये दो उदाहरण आपके बेस्ट उदाहरण आप याद रख सकते हैं। प्राथमिक क्रियाएं और तृतीयक क्रियाएं, तीसरी क्षेत्र की क्रिया, अर्थव्यवस्था के तीन क्रियाएं होती हैं। तो अर्थव्यवस्था में प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और एक होता है तृतीय क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और एक होता है तीसरा क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र में कृषि संबंधी, दूसरे क्षेत्र में विनिर्माण संबंधी और तीसरे क्षेत्र में सेवा संबंधी कार्य किए जाते हैं। अब हम इनका अंतर करेंगे। इसमें प्राथमिक क्षेत्रों में इसमें प्राकृतिक संसाधनों से उत्पादन होता है, जबकि तृतीयक क्रियाओं का संबंध है वो प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्रों के विकास में सहयोग करना होता है। दूसरा हम अंतर कर सकते हैं कि प्राथमिक क्रियाएं प्राय एक परिवार के सदस्य मिलकर कर सकते हैं, जैसे कृषि कार्य है उसमें ज़्यादातर परिवार के लोग ही लगे रहते हैं, और तृतीय क्षेत्र की जो क्रियाएं हैं उनमें कई लोग लगाने पड़ते हैं, बड़े स्तर पे लोग लगे होते हैं। तीसरा अंतर हम कर सकते हैं कि प्राथमिक क्रियाओं के उदाहरण जैसे कि कृषि, पशुपालन, मछली पालन, और तीसरी क्रियाओं के उदाहरण हम जैसे ले सकते हैं कि बैंकिंग, बीमा और परिवहन संबंधी। स्वामित्व के आधार पर उद्योगों का वर्णन कीजिए। स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को हम चार प्रकारों में बांट सकते हैं, जैसे सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग जिस पे सरकार का नियंत्रण हो और सरकार के नियंत्रण में उद्योग उद्योग होते हैं, सरकार का पूरा नियंत्रण इन पे रहता है सार्वजनिक उद्योगों पे। निजी क्षेत्र के उद्योग ये किसी व्यक्ति विशेष के नियंत्रण में रहते हैं, जैसे रिलायंस इंडस्ट्री है वो निजी क्षेत्र का उद्योग है और किसी व्यक्ति विशेष का नियंत्रण होता है। संयुक्त क्षेत्र के उद्योग, इसमें सरकार और निजी दोनों मिलकर कार्य करते हैं, सरकार प्लस निजी।
सहकारी क्षेत्र के उद्योग, जहाँ पंद्रह बीस लोग मिलकर एक सहकारी रूप से काम करते हैं तो उसे कहते हैं सहकारी क्षेत्र का उद्योग। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना तथा प्रधानमंत्री आवास योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या है? पहले हमें नरेगा का बताना है। मैं नरेगा जो कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना है, इसका उद्देश्य बताना है। तो मैं नरेगा जो कि उन दो हज़ार पाँच में अधिनियम लाया गया था और 2009 में इसका नाम महात्मा गांधी पे रखा गया, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण। इसी से पता चल रहा है कि राष्ट्र की ग्रामीण रोजगार योजना गाँवों में रोजगार देने वाली योजना है। तो मैं नरेगा का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों को न्यूनतम 100 दिन का रोजगार उपलब्ध कराना है, प्रमुख उद्देश्य आ गया। प्रधानमंत्री आवास योजना का प्रमुख उद्देश्य पक्के मकान उपलब्ध कराना। सूती वस्त्र उद्योगों का वर्णन कीजिए। तो सूती वस्त्र उद्योग राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग है और वर्तमान में भीलवाड़ा राजस्थान का प्रमुख वस्त्र उद्योग भी है, जिसे राजस्थान का मैनचेस्टर भी कहा जाता है। तो राजस्थान का मैनचेस्टर कौन कहलाता है? भीलवाड़ा। इसके अतिरिक्त जयपुर, जोधपुर, चूरू, बीकानेर, नागौर में भी वस्त्रों की रंगाई, छपाई और बंधेज से संबंधित कार्य किए जाते हैं। तो ये वस्त्र उद्योग से संबंधित वर्णन किया गया। दुर्ग क्यों बनाए जाते हैं, यानी किले। दुर्ग का मतलब किले। पहले राजा महाराजा किले क्यों बनाते थे, इनकी सुरक्षा के लिए किए जाने वाले उपाय कौन से होते थे? तो दुर्ग प्राय सामरिक दृष्टि और सुरक्षा के लिए बनाए जाते थे ताकि शत्रु राज्य की राज्य से उस राज्य को बचाया जा सके। तो सुरक्षा उपाय की दृष्टि से दुर्ग या तो ऊंची पहाड़ियों पे बनाए जाते थे या इस ऐसी जगह पे बनाए जाते थे जहाँ गहरी खाई हो, गहरी खाई हो या फिर मैदानी भाग हो जो कि नदियों के किनारे हों, ताकि शत्रु सेना आसानी से उस रास्ते को पार करके उस राज्य तक या किले तक, किले को भेद न सके, उस किले तक पहुंच न सके। साक्षरता दर से क्या से है, इससे किस बात का पता चलता है? तो किसी क्षेत्र या राज्य की कुल जनसंख्या में पढ़ने लिखने वालों की जो क्षमता है, उससे संपन्न जनसंख्या है वो उसको कहते हैं साक्षरता दर। कितने लोग वहाँ के पढ़े लिखे हैं उसको कहते हैं साक्षरता दर। जनसंख्या की साक्षरता दर से किसी क्षेत्र की सामाजिक और आर्थिक जो स्थिति है उसका पता लगाया जा सकता है।
धर्म को राज्य से अलग रखना क्यों महत्वपूर्ण है? तो धर्म को राज्य से अलग रखना महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुमत की निरंकुशता। बहुमत कौन होता है? अगर किसी राज्य में, जैसे हम भारत की बात करें, यहाँ अस्सी प्रतिशत हिंदू हैं तो बाकी प्रतिशत जो बीस प्रतिशत है उसमें मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन आदि कम्युनिटी आती हैं, आदि संप्रदाय आते हैं। तो अस्सी प्रतिशत की जो लोग हैं ये बहुमत में हैं, यानी संख्या में जो लोग ज़्यादा हैं, इसको कहेंगे बहुमत। निरंकुशता मतलब जिस पे किसी प्रकार का अंकुश नहीं हो, वो मन मर्जी करे, उसे कहते हैं बहुमत की निरंकुशता। तो बहुमत की निरंकुशता न हो अल्पसंख्यकों पे और उनके मौलिक अधिकारों का हनन ना हो, इस सबको रोकने के लिए लोकतांत्रिक समाजों में राज्य और धर्म को अलग रखना अति आवश्यक है। लोगों के धार्मिक चुनाव के अधिकार की रक्षा करने के लिए भी धर्म को राज्य से अलग रखना जरूरी है, ताकि लोग धार्मिक, उनकी जो धर्म संबंधित चुनाव है, वो हिंदू हैं, मुस्लिम मुसलमान हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, वो किस धर्म को चुने, उसकी स्वतंत्रता या उस अधिकार को उसे बचाए कैसे रखें, उस संस्कृति को बचाए कैसे रखें, उसकी रक्षा कैसे करें, इसके लिए धर्म और राज्य को अलग रखना महत्वपूर्ण है। भारत की न्यायपालिका की संरचना, भारत की न्यायपालिका की संरचना को पिरामिड बनाकर समझाना है। तो पिरामिड होता है इस प्रकार से, ये पिरामिड है और इस पिरामिड में अब सबसे ऊपर क्या है आपको दिखाई दे रहा है? सर्वोच्च न्यायालय। उससे नीचे क्या है? उच्च न्यायालय। उससे नीचे है जिला न्यायालय और सबसे नीचे है अधीनस्थ न्यायालय। अब इन अपनी जो भारतीय न्यायपालिका है ये एकीकृत न्यायपालिका है। एकीकृत यानी एक ही आदेश इन सबको फॉलो करना पड़ता है। सर्वोच्च अधीनस्थ न्यायालयों को भी सर्वोच्च न्यायालय का आदेश मानना पड़ेगा, जिला न्यायालयों को भी, उच्च न्यायालयों को भी। अधीनस्थ न्यायालय, जिला न्यायालय और उच्च न्यायालयों की सुनवाई, अंतिम जो सुनवाई होती है वो सर्वोच्च न्यायालय में होती है। यूनियन कार्बाइड के भोपाल, यूनियन कार्बाइड एक हादसा हुआ था भोपाल में, जो कि मध्य प्रदेश में है। अमेरिकी संयंत्रों में सुरक्षा व्यवस्था के अंतर को स्पष्ट करना है। यूनियन कार्बाइड जो कि एक जहरीली गैस होती है, वो भोपाल में एक बड़े हादसे का कारण बनी थी और अमेरिका में ऐसे हादसे नहीं हुए, तो इसकी सुरक्षा के प्रमुख व्यवस्था है उसमें अंतर बताना है। तो यूनियन कार्बाइड के अमेरिकी संयंत्रों में कंप्यूटरीकृत चेतावनी और निगरानी की व्यवस्था विद्यमान है, लेकिन भारत में भोपाल में जो ये यूनियन कार्बाइड का जो जगह है उसमें ऐसा कुछ नहीं था और ये केवल मजदूरों के अंदाजे के सहारे चलाई जा रही थी, इसलिए इतना बड़ा हादसा यहाँ हुआ।
बड़े शहरों में सार्वजनिक परिवहन के महत्वपूर्ण साधनों का उल्लेख कीजिए। तो बड़े शहरों में कम दूरी के लिए बस ही सार्वजनिक परिवहन का, सार्वजनिक मतलब सब बस में बैठकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सके, उसे कहते हैं सार्वजनिक, सबके लिए उपयोग में आने वाला साधन, महत्वपूर्ण साधन होता है। ज़्यादातर कामकाजी लोग बस से ही अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं। अब धीरे धीरे क्या हुआ, तेज शहरीकरण, यानी लोग शहरों की ओर ज़्यादा जाने लगे, वो चाहे रोजगार के कारण हो या सुविधाओं के कारण हो, लोग शहरों में जाकर ज़्यादा बसने लगे, उसे कहते हैं शहरीकरण। शहरीकरण के कारण बड़े शहरों में सार्वजनिक बस प्रणाली ज़रूरत के हिसाब से अपना कार्य पूरा नहीं कर पाती, यानी कम साबित होती है। तो बड़े महानगरों में सरकार ने क्या, कौन सी योजना चला दी, मेट्रो रेल परियोजना। और रा, राजस्थान में मेट्रो रेल परियोजना भी है, वो जयपुर में क्रियान्वित है। रोलट एक्ट क्या है? तो रोलट एक्ट अंग्रेजों के मनमानेपन की एक मिसाल थी, या एक मनमाना कानून था, या कहें कि एक काला कानून था जो अंग्रेजी सरकार के समय पारित किया गया था। और इस कानून के द्वारा ब्रिटिश सरकार बिना मुकदमा चलाए लोगों को कारावास में डाल सकती थी, इसलिए इसे काला कानून कहा गया, क्योंकि बिना कोई मुकदमा चलाए किसी भी इंसान को दोषी साबित कर दिया जाता और उसे कारावास में, जेल में डाला जा सकता था। महात्मा गांधी सहित सभी राष्ट्रीय, जो भारतीय राष्ट्रीय नेता थे, राष्ट्रवादी आंदोलन चला रहे थे देश की स्वतंत्रता के लिए, उन सब ने इस आंदोलन, इस कानून का विरोध किया, रोलट एक्ट का। और गांधी जी ने आखिरकार रोलट एक्ट का विरोध करते करते कौन सा आंदोलन चला दिया था, असहयोग। असहयोग आंदोलन चलाया था गांधी जी ने इसी के विरोध में। प्रश्न काल क्या होता है? तो प्रश्न काल संसद की एक प्रक्रिया है या संसद की एक महत्वपूर्ण व्यवस्था है। इसके माध्यम से संसद सरकार के कामकाज के बारे में जानकारी हासिल करती है। साथ ही इसके माध्यम से संसद कार्यपालिका पर भी अपना नियंत्रण, यानी कार्यपालिका मतलब सरकार, सरकार पे अपना नियंत्रण रखती है। और इसमें पूछे जाने वाले प्रश्न सरकार को और बेहतर कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करती है। और इसमें विपक्षी दल सरकार की नीति और कार्यक्रमों की को जनता के सामने रखते हैं। नेक्स्ट अपना प्रश्न है मानचित्र से संबंधित, और मानचित्र में हमें भरना है अजमेर, झालावाड़ और गंगानगर। तो गंगानगर सबको पता है, सबसे उत्तरी जिला गंगानगर है और इसके पास वाला ये हनुमानगढ़ है, तो हमें तो गंगानगर भरना है। दूसरा जिला हमें भरना है अजमेर। अजमेर राजस्थान का हृदय कहलाता है, तो अजमेर कहाँ पे है? तो अजमेर झालावाड़ भरना है। झालावाड़ राजस्थान का सबसे कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, ये हाड़ौती के पठार वाले जिले कहलाते हैं। इसमें झालावाड़ ये है।
खंड अपने सामने द होगा जो कि लास्ट खंड होगा, और इसमें आपके जो प्रश्न होंगे वो बड़े प्रश्न होंगे सिक्स मार्क्स के। तो इसमें अथवा में प्रश्न होंगे, आप चाहें ये प्रश्न कर सकते हैं, आप चाहें ये कर सकते हैं, एक करना है, इनमें से आपको एक प्रश्न करना है। प्रश्न पूछा गया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान के तत्कालीन एजीजे और पॉलिटिकल एजेंट कौन थे और कहाँ नियुक्त थे और ब्रिटिश सैनिक छावनियाँ की क्या स्थिति थी। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में छह छावनियाँ थी और पॉलिटिकल एजेंट के लिए ये पहले अपना प्रश्न हल हो चुका है। नेक्स्ट जो अपन ने पांच मॉडल पेपर किए हैं उसमें अपन ने ये प्रश्न है वो हल कर लिया। तो छह छावनियों को भी मैंने सरल भाषा में बताया था। नानी ये देख ब्यावर, नसीराबाद, नीमच, नानी, एरिनपुरा ये देख, देवली, खैरवाड़ा और ब्यावर, ये छह छावनियाँ बताई थी। छह छावनियों में कौन कौन से पॉलिटिकल एजेंट थे उस समय, तत्कालीन समय में एजीजे कौन थे राजस्थान के, पैट्रिक लॉरेंस थे। अब हम इसमें हल करेंगे नसीराबाद और एरिनपुरा में हुए विद्रोह का अपने शब्दों में वर्णन करना है। इस प्रश्न को हल करेंगे। तो नसीराबाद और एरिनपुरा में हुए विद्रोह का वर्णन हम इस प्रकार से कर सकते हैं। पहले सबसे पहले हम करेंगे नसीराबाद का। तो नसीराबाद का विद्रोह 28 मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद छावनी में हुआ था। तारीख कौन सी थी? 28 मई अठारह सौ सत्तावन। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कब हुई? 28 मई को। कहाँ से? नसीराबाद छावनी से। और इस सैनिक, इस छावनी के जो सैनिक थे उन्होंने छावनी में विद्रोह कर दिया। इस, इन भारतीय सैनिकों ने तोप खाने के सैनिकों को अपनी तरफ मिलाकर तोपों पर अधिकार कर लिया। सैनिक जो विद्रोही सैनिक थे उन्होंने छावनी को लूट लिया और मेजर वुड थे उस समय और न्यूज, न्यूज़बरी थे, उनकी हत्या कर दी। सैनिकों ने दिल्ली की ओर प्रस्थान किया। किसकी हत्या की गई थी यहाँ? मेजर वुड और न्यून्सबरी। एरिनपुरा, दूसरे नंबर पे हम एरिनपुरा के विद्रोह को करेंगे और यहाँ अंडरलाइन कर दें आप, यहाँ स्टार बना दें, सुंदर अपनी कॉपी को सजा दें, आपके पूरे में से पूरे मार्क्स होंगे। 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को एरिनपुरा में विद्रोह हुआ। जोधपुर लीजियम, जोधपुर लीजियम में जैसे मोती खान, सूबेदार शीतल प्रसाद और तिलक राम के नेतृत्व में विद्रोह प्रारंभ हुआ था। दिल्ली चलो और मारो फिरंगी का नारा इसी में लगाया गया था एरिनपुरा छावनी में। दिल्ली चलो नारो, दिल्ली चलो और मारो फिरंगी, ये नारा लगाते हुए दिल्ली की ओर बढ़ रहे थे। तो आहुआ के ठाकुर कुशाल सिंह ने इन सैनिकों से मिलकर इन सैनिकों को अपने साथ ले गए। आहुआ के ठाकुर कुशाल सिंह।
नेक्स्ट अपना प्रश्न है कि आपराधिक न्यायिक व्यवस्था के विविध पक्ष कौन से हैं, किन्हीं दो की भूमिका बतानी है। तो आपराधिक न्यायिक व्यवस्था के विविध पक्ष की बात हम पहले पांच मॉडल में कर चुके हैं। एफआईआर अथवा में है, एफआईआर यानी प्रथम सूचना रिपोर्ट के बारे में आप क्या जानते हैं, तो इसके बारे में भी प्रश्न हम कर चुके हैं। तो एफआईआर क्या होती है ये भी आपको याद हो गया होगा अगर आपने पांच मॉडल पेपर पहले देख लिए तो। तो हम अब पहले प्रश्न को करेंगे कि आपराधिक न्यायिक व्यवस्था के विविध पक्ष में सरकारी वकील की भूमिका को देखेंगे। ऐसे आप अंडरलाइन कर दें और फिर अदालत इसकी भूमिका को बताएं। अदालत में सरकारी वकील राज्य का पक्ष प्रस्तुत करता है, पक्ष प्रस्तुत करता है, राज्य का पक्ष यानी सरकार का पक्ष। सरकारी वकील की भूमिका तब शुरू होती है जब पुलिस जांच पूरी करके और अदालत में आरोप पत्र है वो दाखिल कर देती है और उसके सामने समक्ष यानी ठोस सबूत, गवाह और सब पेश करने का प्रयास किया जाता है सरकारी वकील के द्वारा। दूसरे नंबर की हम भूमिका की बात करेंगे तो न्यायाधीश की भूमिका क्या होती है। तो न्यायाधीश सारे गवाहों के बयान सुनकर अभियोजन पक्ष और बचाव पक्ष दोनों पक्षों की सुन, सुनवाई की जाती है और सबूतों की जांच करने और सबूतों के बाद सबूतों के आधार पे अपना निर्णय सुनाता है और दोषी होने पे सजा का निर्धारण भी न्यायाधीश के द्वारा किया जाता है। तो हमने वकील की भूमिका देखी, सरकारी वकील की क्या भूमिका होती है और उसके आधार पे जो सबूत सरकारी वकील द्वारा दाखिल किए जाते हैं उनके आधार पे न्यायाधीश सजा का प्रावधान करता है, सजा सुनाई जाती है, वो सुनाई जाती है न्यायाधीश के द्वारा। नेक्स्ट अपना प्रश्न है, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव के संरक्षण के उपाय का वर्णन कीजिए। जल संसाधनों के संरक्षण के उपायों का वर्णन कीजिए। प्राकृतिक संसाधन, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव, वनों में रहने वाले जीव, प्राकृतिक वनस्पति यानी पेड़ पौधे, इनके संरक्षण के उपाय बताने। तो प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव संरक्षण की के संरक्षण के हम निम्न उपाय हैं वो बता सकते हैं। प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवों के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना करके हम इनको बचा सकते हैं। वन्य जीवों के शिकार पर प्रतिबंध लगाकर भी हम वन्य जीवों को बचा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाकर और पौधों को, पेड़ पौधों को संरक्षण देकर हम प्राकृतिक वनस्पति को बचा सकते हैं। वनों में मानवीय जो गतिविधियां हैं, जैसे मनुष्य वनों में जाएगा तो या तो वो शिकार करेगा या वहाँ के जो पेड़ पौधे हैं उनको नुकसान पहुंचाएगा। तो वनों में मानवीय गतिविधियां हैं उनको कम करके या उनको नियंत्रित करके सामुदायिक जागरूकता पैदा करके, समुदाय यानी समाज में जागरूकता पैदा करें, वन्य जीव और वनस्पति को बचाया जा सकता है।
अथवा का अपना प्रश्न है, जल संरक्षण को कैसे बचाएं, जल का संरक्षण कैसे करें, जल को कैसे बचाएं। तो जल दो प्रकार से हमें प्राप्त होता है, एक तो भूमि के नीचे भूम जल, जल जिसको बोलते हैं, और एक है अपने बरसात का जल जो कि क्या कहलाता है, वर्षा जल। तो जल को बचाएं कैसे? तो जो प्रदूषित जल है, जो हानिकारक तत्व मिले हुए हैं, जो समुद्रों के रूप में है या कोई तालाबों के रूप में है, उस जल को पीने योग्य बनाएं तो भूमि जल कम से कम यूज होगा और भूमि जल समाप्त नहीं होगा। तो भूमि जो पृथ्वी पे जो जल उपलब्ध है हमें समुद्र के रूप में, हमें तालाब के रूप में कहीं इकट्ठा, तो उसे प्रदूषित जो जल है उसको पीने योग्य बनाकर कोई विभिन्न प्रकार की विधियों का प्रयोग करके उनको पीने योग्य बना लें। वर्षा जल संग्रहण, छत वर्षा जल को संग्रहित कर लें, खेतों में बूंद बूंद सिंचाई पद्धति का उपयोग करें, फुहारा सिस्टम का प्रयोग करें और बड़े स्तर पे पेड़ पौधे लगाएं तो हम जल को बचा सकते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के लिए उत्तरदायी परिस्थितियों का वर्णन कीजिए। किन परिस्थितियों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पिचासी में, ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। तो कौन सी परिस्थितियां उस समय मौजूद थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के लिए निम्न परिस्थितियों को उत्तरदायी हम बता सकते हैं कि 1870 में और 1880 में का जो समय था वो ब्रिटिश शासन के प्रति जनता में बड़ा आक्रोश था। जनता थी वो बड़ी नाराज़ थी ब्रिटिश सरकार से, अंग्रेजी सरकार से। क्यों? क्योंकि 1878 में आर्म्स एक्ट पारित कर दिया था और जिसके तहत भारतीयों को हथियार रखने पर, ये हथियार है, हथियार रखने पर प्रतिबंध लगा दिया था सरकार ने, उसका नाम है आर्म्स एक्ट। कब पारित किया गया? 1878 में। ये भी पूछा जा सकता है कि आर्म्स एक्ट कब पारित किया गया, तो आपको साल याद रखनी है। 1878 में ही वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट, एक्ट भी पारित किया गया। कौन सा act? Vernacular press act. Press मतलब पत्रकारिता, समाचार पत्र, 1878 में। इसमें क्या था कि जो भी न्यूज़पेपर या अखबार सरकार की आलोचना करता तो उस पर प्रतिबंध लगा दिया जाता था। सरकार ने अंग्रेजों के विरुद्ध की वजह से ही एक इल्बर्ट बिल लाया गया था, उसको भी वापस ले लिया। पढ़े लिखे भारतीय वर्ग द्वारा एक अखिल भारतीय संगठन की आवश्यकता उस समय महसूस की जा रही थी। ये परिस्थितियाँ मौजूद थी उस समय। तो आखिरकार दिसंबर अठारह सौ पचासी में देश भर से बहत्तर प्रतिनिधियों ने मुंबई में एक सभा की और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का फैसला किया। एक सेवानिवृत्त ब्रिटिश अफसर ए ओ ह्यूम की इसके अध्यक्ष बनाए गए और उन्हीं की अध्यक्षता में ये कांग्रेस की स्थापना की गई, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई।
नेक्स्ट अथवा में आपका प्रश्न है, रोलट सत्याग्रह पे एक लेख लिखिए। रोलट जो कानून ऊपर हमने देखा, रोलट एक्ट क्या था, जिसमें बिना किसी सूचना के और बिना किसी मुकदमे के किसी को भी जेल में डाला जा सकता था। ब्रिटिश सरकार का एक काला कानून था, था तो इसके विरोध में किस प्रकार से सत्याग्रह किया गया, तो उसका वर्णन यहाँ करना है। तो आपको एक प्रश्न करना है इनमें से। तो मिलते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक पढ़ें, मस्त रहें।